नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है चौदह जून मंगलवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की बारह बड़ी खबरें। नरेंद्र मोदी सरकार अगले डेढ़ साल में बम्पर नौकरियां देने जा रही है। इस दौरान सरकार की 10 लाख लोगों को भर्ती करने की योजना के बारे में बताया जा रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी ने खुद ये घोषणा की है। पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि उन्होंने सभी विभागों और मंत्रालयों में रिक्त पड़े पदों की समीक्षा करने के बाद अगले डेढ़ साल में 10 लाख लोगों की भर्ती करने का निर्देश दे दिया है। नेशनल हेराल्ड केस में ईडी के सवालों का जवाब देने दूसरे दिन राहुल गांधी कार से जांच एजेंसी के ऑफिस पहुंची। उनके साथ कार में प्रियंका गांधी भी थी। राहुल को ईडी ऑफिस छोड़ने के बाद प्रियंका वहां से चली गई। उनके साथ पैदल मार्च करके जा रहे कांग्रेस नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला को घसीटकर पुलिस ने वैन में बिठा लिया। उनके अलावा अन्य नेताओं को भी पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। सुरजेवाला और चिदम्बरम पर प्रदर्शन के दौरान चोट आई है। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा को राजस्थान बॉर्डर पर दिल्ली पुलिस ने रोक लिया। दिल्ली पुलिस ने कहा कि रात से ही बॉर्डर पर उन्हें रोकने के लिए तैनात हैं। डोटासरा के आपत्ति जताने पर दिल्ली पुलिस ने कहा कि आपको किसी भी कीमत पर दिल्ली में प्रवेश नहीं करने देने के आदेश मिले हुए हैं। डोटासरा ने कहा कि वे अपने निजी कार्य से दिल्ली जाना चाहते थे, परंतु पुलिस उनके अधिकारों का हनन कर रही है। पिंक सिटी जयपुर से दिल्ली का सफर बस से तय करना अब आपको महंगा पड़ने वाला है। इस रूट पर लग्जरी बसों का किराया करीब तीस फीसदी बढ़ने वाला है। दरअसल राजस्थान रोडवेज ने सुपर लग्जरी वॉल्वो बसों का किराया दो सौ रुपये बढ़ाने का फैसला किया है। ये बस जयपुर दिल्ली रूट पर चलती है। जानकारी के मुताबिक रोडवेज यात्रियों से एक जुलाई से बढ़ा हुआ किराया देना पड़ सकता है। कोविड के दौरान रोडवेज ने इस रूट पर चलने वाली वोल्वो बस का किराया कम कर दिया था। बताया जा रहा है कि अब डीजल और पेट्रोल के दाम बढ़ने के दौरान रोडवेज ने छूट खत्म करते हुए जयपुर दिल्ली रूट पर किराया वापस नौ सौ रुपये कर दिया है। प्रदेश में पंपों पर पेट्रोल डीजल का संकट बढ़ता जा रहा है। एचपीसीएल और बीपीसीएल की ओर से शुरू की गई पेट्रोल डीजल की अघोषित राशनिंग का असर सोमवार को सप्ताह के पहले ही दिन नजर आया। प्रदेश के चार बड़े डिपो से तेल नहीं मिलने के कारण पंप सूखने लगे हैं। जयपुर रीजन में एचपी के 100 से ज़्यादा पंप ड्राई हो गए हैं। ऐसा ही हाल जोधपुर, अजमेर और कोटा रीजन में देखने को मिला है। यहाँ भी डिमांड व एडवांस भुगतान के बावजूद तीन दिन से डिपो से तेल नहीं दिया जा रहा है। घाटे के चलते रिलायंस और एस्सार जैसी निजी तेल कंपनियों ने पंद्रह दिन पहले ही अपने पंप पर बिक्री बंद कर दी है। अजमेर डिस्कॉम ने बिजली चोरों के खिलाफ चलाए जा रहे विशेष सतर्कता अभियान के तहत पिछले सप्ताह उन्नीस हज़ार नौ सौ पंद्रह जगह छापा मारा। इनमें से तीन हज़ार चार सौ तैंतीस जगह बिजली चोरी तथा आठ सौ बयालीस जगह पर दुरुपयोग के मामले सामने आए। इन पर आठ करोड़ साठ लाख रुपए जुर्माना लगाया गया। प्रबंध निदेशक एन एस निर्वाण ने बताया कि निगम की ओ एन एम व विजिलेंस शाखा के अलावा मीटर एंड प्रोटेक्शन शाखा, प्रोजेक्ट विंग और स्टोर विंग के अभियंताओं को भी सतर्कता जांच के लिए निर्देशित किया गया है।
सिरोही की ग्राम पंचायत पोसालिया की पंचायत समिति शिवगंज के सरपंच रेखा कंवर को पद से निलंबित किया गया है। निलंबन के दौरान पंचायत के किसी भी कार्य एवं कार्यवाही में रेखा कंवर भाग नहीं ले सकेंगी। ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज विभाग के उपायुक्त एवं शासन उप सचिव ने इसे लेकर आदेश जारी किया है। बताया गया है कि सरपंच के खिलाफ राजेंद्र कुमार माली ने शिकायत दी थी और बताया गया कि सरपंच ने एनओसी पर साइन नहीं किए। झालावाड़ पुलिस रात में बिना वजह घूमने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। डीएसपी नीरज कुमार की मौजूदगी में रविवार रात को शहर में 10 बजे से 3 बजे तक विशेष अभियान के तहत नाकेबंदी की गई। इस दौरान शहर के मुख्य रास्तों से निकलने वाले लोगों को रोककर पूछताछ की गई। संतोषजनक जवाब नहीं मिलने पर चालान की कार्रवाई की गई। जिले भर के 26 थानों में चलाए गए विशेष अभियान के तहत कुल 132 कार्रवाई की गई और चौवालीस हजार आठ सौ रुपये जुर्माना वसूला गया। प्रदेश की नौ हज़ार नौ सौ अट्ठावन छात्राओं को जल्द राज्य सरकार की ओर से कालीबाई भील मेधावी छात्रा स्कूटी योजना और देवनारायण योजना में स्कूटी मिलेगी। इनकी फाइनल लिस्ट जारी हो चुकी है, लेकिन इसमें भी कॉमर्स के बिगड़ते गणित की बानगी देखने को मिली है। दरअसल कालीबाई योजना में कॉमर्स के लिए तय मात्र पाँच प्रतिशत कोटे में भी कई जिलों में कॉमर्स पढ़ने वाली लड़कियाँ नहीं मिली है। सरकार ने स्कूटी बांटने में कला का पचपन प्रतिशत, साइंस का चालीस प्रतिशत और कॉमर्स का पाँच प्रतिशत हिस्सा तय कर रखा है। इस योजना में राजस्थान बोर्ड की पैंसठ प्रतिशत से अधिक और सीबीएसई की पचहत्तर प्रतिशत से अधिक अंक लाने वाली छात्राएं आवेदन कर सकती हैं। प्रदेश के सभी नर्सरी वार्डों में लगे तीन साल पुराने वार्मर को हटाया जाएगा। सभी एसएनसीयू में नई वायरिंग होगी और सभी उपकरणों की हर छह माह में नियमित जांच होगी। हर वार्मर पर ऑटो कट सिस्टम लगेगा। राज्य सरकार ने ब्यावर की एसएनसीयू में नवजात बच्चों के झुलसने में प्रतापगढ़ के राजकीय शिशु अस्पताल में एक नवजात बालिका के झुलसने जैसी घटनाओं को रोकने के लिए ये कदम उठाया है। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ग्रुप टू के शासन सचिव डॉक्टर पृथ्वी की ओर से जारी निर्देश के अनुसार आदेशों की पालना संवेदनशीलता के साथ करना सुनिश्चित करने के निर्देश दिए गए हैं। बूंदी शहर की नवल सागर झील पर जिप लाइन का काम शनिवार को पूरा हो गया। इसका अलग अलग वजन के हिसाब से ट्रायल चल रहा है। अगले सप्ताह लोग नवल सागर झील के ऊपर हवा में तैरने का रोमांच महसूस कर सकेंगे। इस रोमांचक सफर का टिकट कितने रुपए का होगा, अभी तय किया जाना है। करीब दो महीने पहले जिप लाइन का काम शुरू हुआ था, पर किसी वजह से बीच में दस दिन काम बंद रहा। राजस्थान में प्रतियोगी परीक्षाओं में धांधली रोकने के लिए शासन प्रशासन पूरी तरह से एक्टिव हो गया है। तेईस चौबीस जुलाई को आयोजित होने वाली रीट परीक्षा अब जिला मुख्यालय पर ही आयोजित की जाएगी। इस दौरान सिर्फ उन्हीं केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन होगा जहां इससे पहले यूपीएससी और आरपीएससी की ओर से भर्ती परीक्षा का सफल आयोजन हो चुका हो। मुख्य सचिव उषा शर्मा की अध्यक्षता में हुई रीट परीक्षा की तैयारियों को लेकर बैठक में ये फैसला लिया गया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।